नमस्कार साथियों, मैं Atul Kumar Dixit और विश्व हिन्दी दिवस की आप सभी को ढेर सारी शुभकामनाएं। राष्ट्रभाषा हिंदी भारत और भारतीय संस्कृति की आत्मा है। इस पर हर भारतीय को गर्व करना चाहिए। हिंदी को विश्व स्तर पर सम्मान मिला है, उससे एक उम्मीद जगी है कि निकट भविष्य में हिंदी जन जन की भाषा बनेगी। हिंदी की उन्नति को लेकर आदिकाल से मनीषियों ने प्रयास किए हैं। वर्तमान में हिंदी भाषा के प्रसार के लिए वैश्विक स्तर पर प्रयास चल रहे हैं। सबसे पहला प्रयास स्वामी विवेकानंद जी के समय में हुआ था। उन्होंने साल अठारह सौ तिरानवे, एटीन नाइन्टी थ्री में शिकागो विश्व सर्वधर्म सम्मेलन में धारा प्रवाह दो घंटे राष्ट्रभाषा हिंदी में भाषण देकर पूरे विश्व का ध्यान इस ओर आकृष्ट किया था। साल उन्नीस सौ उनचास, नाइनटीन फोर्टी नाइन में भारतीय संविधान की प्रस्तावना भी हिंदी में लिखी गई थी। अपने देश के प्रथम राष्ट्रपति डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद ने उसकी वकालत की थी, जिसका डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जी एवं पंडित दुर्गादत्त जी ने समर्थन किया था। नब्बे के दशक में भारत रत्न पूर्व प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी जी ने संयुक्त राष्ट्र संघ के अधिवेशन में हिंदी में भाषण देकर इसका मान बढ़ाया था। आओ आज हम सब मिलकर संकल्प लें कि हिंदी को विश्व पटल पर ऊंचा स्थान दिलाएंगे और अपनी मातृभाषा को शीर्ष तक ले जाएंगे। जय हिंद, जय भारत।